ओम श्री गणेशाय नमः। आज सुनिए कार्तिक पूर्णिमा की कथा। कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहा जाता है। माना जाता है इसी दिन भगवान शिव ने त्रिपुर नाम के राक्षस का वध किया था। साथ ही आज के दिन भगवान श्री हरि के मत्स्य अवतार की भी कथा सुननी चाहिए। स्नान, दान और व्रत करने के लिए कार्तिक पूर्णिमा का दिन सबसे शुभ माना जाता है। ऐसे में अगर आप पूर्णिमा का व्रत प्रारंभ करना चाहें तो कार्तिक मास की पूर्णिमा के दिन से आप पूर्णिमा के व्रत भी प्रारंभ कर सकते हैं। साथ ही आज के दिन माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा की जाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको भगवान श्री हरि के मत्स्य अवतार की कथा और साथ ही मैं आपको सुनाऊंगी भगवान शिव के त्रिपुरारी रूप की कथा। आखिरकार क्यों उन्हें त्रिपुरारी के नाम से भी जाना जाता है। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है, कमेंट बॉक्स में गणेश भगवान की जय जरूर लिखिएगा। आइए सुनते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार तारकासुर नाम का एक राक्षस था। उसके तीन पुत्र थे, तारकक्ष, कमलाक्ष और विद्युन्माली। भगवान शिव के बड़े पुत्र कार्तिकेय ने तारकासुर का वध किया। अपने पिता की हत्या की खबर सुनकर तीनों पुत्र बहुत दुखी हुए। तीनों ने मिलकर ब्रह्मा जी से वरदान मांगने के लिए और उन्हें प्रसन्न करने के लिए कठोर तपस्या प्रारंभ कर दी। अब ब्रह्मा जी तीनों की तपस्या से एक दिन प्रसन्न हुए और कहने लगे कि मांगो, क्या वरदान मांगना चाहते हो? तीनों ने ब्रह्मा जी से अमर होने का वरदान मांग लिया, लेकिन ब्रह्मा जी ने उन्हें इसके अलावा कोई और वरदान मांगने के लिए कहा। तब तीनों ने किसी दूसरे वरदान के बारे में बहुत सोच विचार किया और सोच विचार कर उन्होंने ब्रह्मा जी से कहा कि हमारे लिए तीन अलग-अलग रथों का निर्माण करवाया जाए, जिसमें बैठकर सारी पृथ्वी और आकाश में घूम सके और एक हजार साल बाद जब हम मिले तो हम तीनों के रथ मिलकर एक हो जाएं और जो भी देवता तीनों रथों को एक ही बाण से नष्ट करने की क्षमता रखता हो वही हमारी मृत्यु का कारण बने। ब्रह्मा जी ने उन्हें ये वरदान दे दिया। अब तीनों वरदान पाकर बहुत खुश हुए। ब्रह्मा जी के कहने पर मय दानव ने उनके लिए तीन रथों का निर्माण कर दिया। तारकक्ष के लिए सोने का, कमलाक्ष के लिए चांदी का और विद्युन्माली के लिए लोहे का रथ बनवाया गया। तीनों ने मिलकर इन तीनों रथों पर बैठकर तीनों लोकों पर अधिकार भी जमा लिया। इंद्र देवता इन तीनों राक्षसों से बड़े भयभीत हुए और भगवान शिव की शरण में चले गए। अपनी व्यथा भगवान शिव को सुनाई। देवराज इंद्र की बात सुनकर भगवान शिव ने इन तीनों दानवों का नाश करने के लिए एक दिव्य रथ का निर्माण किया। इस दिव्य रथ की हर एक चीज देवताओं से बनी। चंद्रमा और सूर्य से रथ के पहिए बने। इंद्र, वरुण, यम और कुबेर रथ के चार घोड़े बने। हिमालय धनुष बने और शेषनाग बने प्रत्यंचा। भगवान शिव खुद बाण बन गए और बाण की नोक बने अग्निदेव। इस प्रकार दिव्य रथ पर सवार हुए खुद भगवान शिव।
भगवानों से बने इस रथ और तीनों भाइयों के बीच भयंकर युद्ध हुआ। जैसे ही ये तीनों रथ एक सीध में आए, भगवान शिव ने बाण छोड़कर तीनों का नाश कर दिया और इसी वध के बाद भगवान शिव को त्रिपुरारी कहा जाने लगा। यह वध क्योंकि कार्तिक मास की पूर्णिमा को हुआ था, इसीलिए इस दिन को त्रिपुरी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाने लगा। दूसरी ओर ऐसी भी मान्यता है कि भगवान श्रीहरि ने मत्स्य रूप धारण किया था कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही। कहा जाता है कि जब पृथ्वी पर चारों ओर जल ही जल था, प्रलय मची हुई थी, उस समय भगवान श्री हरि ने मत्स्य रूप धारण कर इस प्रलय से समस्त संसार की रक्षा की थी। माना जाता है कि कल्पांत के पूर्व में एक पुण्यात्मा राजा तपस्या कर रहा था। उस राजा का नाम था सत्यव्रत। सत्यव्रत पुण्यात्मा तो था ही, बड़े उदार हृदय का भी था। सुबह का समय था, सूर्योदय हो चुका था। सत्यव्रत कृतमाला नाम की नदी में स्नान कर रहा था। उसमें स्नान करने के बाद जब तर्पण करने के लिए उसने अपनी अंजुरी में जल भरा तो अंजुरी में जल के साथ एक छोटी सी मछली भी आ गई। सत्यव्रत ने मछली को नदी के जल में छोड़ दिया। अब मछली बोलने लगी, कहने लगी, हे राजन, जल के बड़े बड़े जीव छोटे छोटे जीवों को मारकर खा जाते हैं। अवश्य कोई बड़ा जीव भी मुझे मारकर खा जाएगा। कृपया करके मेरे प्राणों की रक्षा कीजिए। उस छोटी सी मछली के प्रति सत्यव्रत के हृदय में दया उत्पन्न हो उठी। उसने मछली को जल से भरे अपने कमंडल में डाल दिया। तभी एक आश्चर्यजनक घटना घट गई। एक ही रात में मछली का शरीर इतना बढ़ गया कि कमंडल उसके रहने के लिए छोटा पड़ने लगा। अब दूसरे दिन वह मछली सत्यव्रत नाम के राजा से फिर कहने लगी, हे राजन, मेरे रहने के लिए कोई दूसरा स्थान ढूंढिए, क्योंकि मेरा शरीर तो बढ़ गया है। अब इस कमंडल में घूमने फिरने में मुझे बड़ा कष्ट होता है। अब सत्यव्रत हैरान था। सत्यव्रत ने मछली को कमंडल से निकालकर पानी से भरे हुए एक बड़े से मटके में रख दिया। अब यहाँ भी मछली का शरीर रात भर में ही मटके में इतना बढ़ गया कि मटका भी उसके रहने के लिए छोटा पड़ गया। अब दूसरे दिन मछली फिर से सत्यव्रत से कहने लगी, हे राजन, मेरे रहने के लिए कहीं और प्रबंध कीजिए, क्योंकि मटका भी मेरे रहने के लिए अब छोटा पड़ गया है। तब सत्यव्रत ने उस मछली को निकालकर एक बड़े से सरोवर में डाल दिया। किंतु यहाँ भी चमत्कार, देखिए सरोवर भी मछली के लिए छोटा पड़ गया। अब इसके बाद सत्यव्रत ने उस मछली को एक नदी में डाल दिया। यहाँ भी वही चमत्कार हुआ। अब नदी भी मछली के लिए छोटी पड़ गई तो राजा ने उस मछली को नदी में से निकालकर समुद्र में डाल दिया।
आश्चर्य! समुद्र में भी मछली का शरीर इतना अधिक बढ़ गया कि मछली के रहने के लिए वह समुद्र भी छोटा पड़ गया। अतः मछली पुनः सत्यव्रत से कहने लगी, हे राजन, ये समुद्र भी मेरे रहने के लिए अब उपयुक्त नहीं है, ये भी मेरे लिए छोटा पड़ने लगा है। कृपया मेरे रहने की व्यवस्था कहीं और कीजिए। राजा सत्यव्रत बहुत दयालु था, किंतु इस चमत्कार को देख देख कर वह भी हैरान हो उठा। उसने आज तक ऐसी मछली अपने जीवन में कभी नहीं देखी थी। वह हैरान भरे स्वर में कहने लगा, मेरी बुद्धि को विस्मय के सागर में डुबो देने वाले आप कौन हैं? मत्स्य रूपधारी श्री हरि ने उत्तर दिया, हे राजन, हयग्रीव नामक दैत्यों ने वेदों को चुरा लिया है। जगत में चारों ओर अज्ञान और अधर्म का अंधकार फैला हुआ है। मैंने हयग्रीव को मारने के लिए ही मत्स्य रूप धारण किया है। आज से सातवें दिन पृथ्वी प्रलय के चक्र में घिर जाएगी और समुद्र उफन पड़ेगा, भयानक बारिश होगी, सारी पृथ्वी जल में डूब जाएगी, जल के अलावा कहीं कुछ भी नजर नहीं आएगा। आपके पास एक नाव पहुंचेगी। आप सभी अनाजों और औषधियों के बीजों को लेकर सप्तऋषियों के साथ एक नाव पर बैठ जाइएगा। मैं उसी समय आपको फिर से दिखाई पड़ूंगा और मैं तभी आपको आत्मतत्व का ज्ञान प्रदान करूंगा। सत्यव्रत उसी दिन से भगवान श्री हरि का स्मरण करते हुए प्रलय की प्रतीक्षा करने लगे। ठीक सातवें दिन प्रलय का दृश्य उपस्थित हो उठा। समुद्र भी उमड़कर अपनी सीमाओं से बाहर बहने लगा। भयानक बरसात होने लगी। थोड़ी ही देर में सारी पृथ्वी पर जल ही जल था। सारी पृथ्वी जल में समा गई। ठीक उसी समय पानी में एक नाव दिखाई पड़ी। सत्यव्रत सप्तऋषियों के साथ उस नाव पर सवार हो गए। उन्होंने नाव के ऊपर संपूर्ण अनाजों और औषधियों के बीज भी भर लिए। अब नाव प्रलय के सागर में तैरने लगी। प्रलय के उस सागर में नाव के अलावा कहीं कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। तभी मत्स्य रूपी भगवान प्रलय के सागर में दिखाई पड़े। साक्षात भगवान को अपने समक्ष पाकर सत्यव्रत और सप्तऋषिगण मत्स्य रूपधारी भगवान की स्तुति करने लगे। भगवान से आत्मज्ञान पाकर सत्यव्रत का जीवन धन्य हो उठा। वे जीते जी ही जीवन मुक्त हो गए। उधर प्रलय का प्रकोप शांत होने पर मत्स्य रूपधारी भगवान ने हयग्रीव को मारकर उससे वेद छीन लिए। उधर भगवान ने ब्रह्मा जी को पुनः वेद दे दिए। इस प्रकार भगवान ने मत्स्य रूप धारण करके वेदों का उद्धार तो किया ही, साथ ही संसार के प्राणियों का भी अमिट कल्याण किया। ये थी कार्तिक पूर्णिमा के दिन सुनी जाने वाली पवित्र और पौराणिक कथाएं। अगर आज की ये कथाएं आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।